लोगों को फिल्मों से प्राभावित होकर अपड़ात करना और बचने की कोशिश करना नई बात नहीं है और हाली में सामने आई जुर्म की दो दस्तान फिल्में डेक्स्टर और द्रिश्यम से प्राभावित नजर आती है शरता वालकर हत्यकर में आरोपी अफ्ताप पुना वाला नहाली में अपने बयान में कबूल किया था कि उसने एमरीका के चलिवीजन श्रिंकला डेक्स्टर देखकर शरता कि जान से मानने और शरीड से टुक्ड़े करने के बारे में सोचा था वही शोशल मीडिया पर इन दिनों एक नफड़त बड़ा वीडियो तेजी से वाडल हो रहा है जिसमें एक शक्स कहता है कि मैं होता तो गुस्टे में 35 के बज़ाए 37 टुक्ड़े कर देता हलाकि इस वीडियो में पुस्टी हम नहीं कर रहे हैं वीडियो में दिक रहा है कि आदमी खुद को बुलन शहर का बता रहा है वो इन वीडियो से की गई बाचीत में खुद का नाव राशित खान बता रहा है यह रिपोर्ट से कह रहा है कि जब आदमी घुस्से में होता है तो 35 क्या 36 37 टुक्ड़े भी कर देता है बड़े दनंदाई के साथ वो यह भी कह है कि इसमें कोई बड़ी बात नहीं चाकूलो और काटते चले जाओ यह वीडियो कब और कहा कहा है इस बारे में अभी तक पता नहीं लगा है लेकिन यह वीडियो सोशल मीडिया पर आप की तरह पहल रहा है रोहीनी में फ्यारिन साइंस की लैबरेटरी श्रद्धा वालकर कि हत्या की मामले में आरोपी अफ्ताब अमीन पूनावाला की पॉलोग्राफी जाच का दूसरा सत्र जारी है अधिकारियों से बिस्पतिवार को यह जानकारी दी अधिकारियों ने बताया कि यह बुदवार को जाच नहीं हो पाई थी क्योंकि 28 वर्च की पूनावाला को जुखाम था एफ एसल रोहीनी के निदेशब दीपा गुर्मा ने कहा कि जाच जारी है और अगर जरूरत पड़ी तो आरोपी उश्कुरवार को भी बुलाया जा सकता है अम्बेटकर अस्पता के सुत्रों ने कहा कि पॉलिग्राफी टेस्ट पूरा होने के बाद दो दिनों के आने का उमीद है आरोपी के मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद ही उसका नार्कोर टेस्ट कराया जाएगा सुत्रों ने कहा कि पूनावाला का नार्कोर टेस्ट सोमवार को कि जाने के संभावना है पॉलिग्राफी जाच के रक्त चाम नजज और सास की दर जैस शारिविक गति वीदियो की रिकॉर्ड को किया जाता है और इन आगणों के स्तवाल यहां पता लगाने की किया जाता है कि व्यक्ति सच बोल रहा है या नहीं